नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel KartiK Classes पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, जो कि मुगल काल में साहित्य, कला एवं वास्तुकला का विकास से संबंधित है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, बाबर की आत्मकथा तुज़ के बाबरी किस भाषा में लिखी गई? A Hindi, B Urdu, C Farsi, D तुर्की। तो साथियों इसका आंसर है डी तुर्की। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में चित्रकला का प्रारंभ किया था? ए अकबर ने, बी हुमायूं ने, सी जहांगीर ने, डी शाहजहां ने। तो साथियों इसका आंसर है बी हुमायूं ने। अगला क्वेश्चन है, पहली बार किस मुगल इमारत में दोहरे गुंबद का प्रयोग हुआ था? ए बाबर का मकबरा, बी ताजमहल, सी हुमायूं का मकबरा, डी पंचमहल। तो साथियों इसका आंसर है सी हुमायूं का मकबरा। अगला क्वेश्चन है, जोधाबाई महल स्थित है? ए फतेहपुर सीकरी, बी दिल्ली में, सी अजमेर में, डी पानीपत में। तो साथियों इसका आंसर है ए फतेहपुर सीकरी। अगला क्वेश्चन है, मदरसा ए बेगम की स्थापना किसके समय में हुई थी? A Babur, B Akbar, C Humayun, D Jahangir. तो साथियों इसका आंसर है सी हुमायूं। अगला क्वेश्चन है, आईन ए अकबरी का लेखक कौन है? A Al Biruni, B Badayuni, C Abul Fazl, D Barni. तो साथियों इसका आंसर है सी अबुल फजल। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं नामा किसने लिखा था? A Gulbadan Begum, B Faizi, C Abul Fazl, D Zebunnisa. तो साथियों इसका आंसर है ए गुलबदन बेगम। अगला क्वेश्चन है, ग्रंथ अनवर ए सुहेली किसका फारसी अनुवाद है? ए पंचतंत्र का, बी रामायण का, सी महाभारत का, डी भगवत गीता का। तो साथियों इसका आंसर है ए पंचतंत्र का। अगला क्वेश्चन है, रजबनामा किसका फारसी अनुवाद है? ए रामायण का, बी अथर्ववेद का, सी महाभारत का, डी राजतरंगिणी का। तो साथियों इसका आंसर है सी महाभारत का। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में मनसबदार राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में अपना वेतन पाते थे, उसे क्या कहा जाता था? ए इक्ता, बी जागीर, सी परगना, डी सरकार। तो साथियों इसका आंसर है बी जागीर। अगला क्वेश्चन है, मारवाड़ व मुगलों के मध्य चले तीस वर्षीय संघर्ष का नायक कौन था? सोलह सौ उन्यासी से सत्रह सौ नौ के बीच में संघर्ष चला था, तो इसका नायक कौन था? A Durgadas, B Jaimal, C Fatah, D Gora. तो साथियों इसका आंसर है ए दुर्गादास। और संघर्ष कब चला था? सोलह सौ उन्यासी से सत्रह सौ नौ।
अगला क्वेश्चन है, अकबर ने 1573 ईस्वी के आसपास महाराणा प्रताप को अधीनता में लाने हेतु दूत भेजे, उनका सही क्रम है? A Man Singh, B Jalal Khan, C Todarmal, D Bhagwant Das. और इसके ऑर्डर को अपने को पूछा गया है, तो इसका आंसर होगा सबसे पहले जलाल खां, फिर मान सिंह, फिर भगवंत दास, फिर टोडरमल। इसका एक सूत्र भी है, ट्रिक है इसको याद करने की, और वह है जमाल बाठो। जैसे जलाल खां, फिर माल से मान सिंह हो गया, फिर बाटो से बैसे हो गया भगवंत दास, और टो से टोडरमल। अगला क्वेश्चन है, कनिंघम नामक कला पारकी का कथन है, यह ताजमहल से भी सुंदर है, यह किस इमारत हेतु है? ए हुमायूं का मकबरा, बी शेरशाह का मकबरा, सी कुतुब मीनार, डी जसवंत थड़ा। तो साथियों इसका आंसर है बी शेरशाह का मकबरा। अगला क्वेश्चन है, धौलपुर में स्थित बादशाही बाग, जिसको बाग ए नीलोफर भी कहा जाता है, किसके समय में बना था? A Babur, B Akbar, C Sher Shah Suri, D जहांगीर। तो साथियों इसका आंसर है ए बाबर। मतलब बाबर के समय में धौलपुर में बादशाही बाग बना था, जिसको बाग ए नीलोफर भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, तानसेन का मकबरा स्थित है? ए आगरा में, बी ग्वालियर में, सी झांसी में, डी जयपुर में। तो साथियों इसका आंसर है बी ग्वालियर में। अगला क्वेश्चन है, तानसेन का मूल नाम था, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए है मकर चंद्र पांडे, बी बाज बहादुर, सी लाल कलावंत, डी रामतनु पांडे। तो साथियों इसका आंसर डी रामतनु पांडे सही है। अगला क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध से पहले राजपूतों ने किस स्थान पर मुगलों को पराजित किया? A Bayana, B Sikri, C Mathura, D Amer. तो साथियों ये ए बयाना इसका राइट आंसर है। बयाना के युद्ध में राजपूतों ने मुगलों को पराजित किया था। अगला क्वेश्चन है, धार्मिक प्रतिबंध के कारण मुगल कला बन गई। तो धार्मिक प्रतिबंधता के कारण मुगल कला क्या बन गई? ए दरबारी कला, बी धार्मिक कला, सी भावपूर्ण कला, डी सामाजिक कला। तो साथियों इसका आंसर है ए दरबारी कला। मतलब धार्मिक प्रतिबंध के कारण मुगल कला दरबारी कला बन गई। अगला क्वेश्चन है, निम्न चित्रकारों में से किसे सीरी कलम की उपाधि अकबर द्वारा दी गई थी? यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आरपीएससी की सेकंड ग्रेड एग्जाम, जिसमें एसएससी विषय से, एसएसटी विषय से 2017 में जो एग्जाम हुई थी उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था। A Basavan, B Syed Ali, C Abdus Samad, D Daswant. तो साथियों इसमें answer C Abdus Samad, Abdus Samad right answer है।
अगला क्वेश्चन है, धरातलीय सजावट की पीतरा ड्यूरा का सर्वप्रथम प्रस्तुतिकरण निम्न में से किसमें है? यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि फर्स्ट ग्रेड एग्जाम 2014 के जीके वाले पेपर में पूछी गई, पूछा गया था ये प्रश्न। ए ताजमहल, बी मोती मस्जिद जिसको आगरा किला भी कहा जाता है, सी दीवान आम लाल किला, मतलब मोती मस्जिद आगरा किला में है और दीवान आम लाल किला में है, और डी है इतमादुद्दौला का मकबरा। तो इसका आंसर डी राइट है, इतमादुद्दौला का मकबरा। अगला क्वेश्चन है, मुगल चित्रकला शैली का जन्म किन शैलियों के मिश्रण का परिणाम था? ए मिस्र और भारतीय शैलियाँ, बी रोमन और भारतीय शैलियाँ, सी फारसी और भारतीय शैलियाँ, डी इनमें से कोई नहीं। तो साथियों इसका आंसर सी फारसी और भारतीय शैलियाँ राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मुगलकालीन संस्कृत ग्रंथ जानकी परिणय का लेखक था। तो साथियों ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आरपीएससी की स्कूल व्याख्याता एग्जाम 2016 में इसको पूछा गया था। A Faizi, B Ishwardas, C Chakar Kavi, D Bhimsen. तो साथियों इसमें आंसर सी चक्कर कवि राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में निम्न में से कौन सा हिंदू शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र था? A Agra, B Gwalior, C Nadiya, D Jaunpur. तो साथियों इसमें सी नदियां राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह अपने चित्रकारी के शौक हेतु मशहूर था? A Aurangzeb, B Shahjahan, C Jahangir, D Akbar. तो साथियों इसमें answer C Jahangir right answer है। अगला क्वेश्चन है, मैं उन लोगों से नफरत करता हूं जो चित्रकारी से घृणा करते हैं, कथन किसका है? A Jahangir, B Shahjahan, C Noorjahan, D Akbar. तो साथियों इसमें डी अकबर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अकबर के समय का सबसे बड़ा सोने का सिक्का कहलाता था। मतलब अकबर के समय जो सबसे बड़ा सोने का सिक्का था उसको क्या कहा जाता था? ए इलाही, बी जलाली, सी दाम, डी संसब। तो साथियों इसमें ए इलाही राइट आंसर है, मतलब अकबर के समय का सबसे बड़ा सोने का सिक्का इलाही कहलाता था। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर ने किसे नादिर उद असर की उपाधि दी थी? A Ustad Mansur, B Abul Hasan, C Miskin, D Farrukh Beg. तो साथियों इसमें ए उस्ताद मंसूर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में स्थित मोती मस्जिद का निर्माता कौन था? मतलब दिल्ली में एक मस्जिद है मोती मस्जिद, उसका निर्माता कौन था? A Shahjahan, B Jahangir, C Aurangzeb, D Sher Shah Suri. तो इसका आंसर है सी औरंगजेब, मतलब मोती मस्जिद को औरंगजेब ने बनवाया था, जो दिल्ली में स्थित है ना।
अगला क्वेश्चन, निम्नांकित चित्रकारों में से जहांगीर ने किसे नाद उज जमा की उपाधि प्रदान की थी? यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आरपीएससी की स्कूल व्याख्याता एग्जाम 2014 में इसको पूछा गया था। A Bishandas, B Mir Syed Ali, C Abul Hasan, D Muhammad Khan. तो साथियों इसका answer C Abul Hasan right answer है। अगला क्वेश्चन है, भारत में तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में आरंभ की गई? A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan, D Aurangzeb. तो साथियों इसका answer B Jahangir right answer है। मतलब तंबाकू की खेती जहांगीर के समय में शुरू की गई थी। तो ऐसे ही और महत्वपूर्ण प्रश्नों से संबंधित और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आपके पास नए नए वीडियोस का नोटिफिकेशन तुरंत आ जाए। Thank you for watching.